हेलो बच्चों, तो चलो आज आंशिक भिन्न वाला शुरू करते हैं कि आंशिक भिन्न पर आधारित समाकलन कैसे हल करते हैं। तो आंशिक भिन्न पर देखो, जो पहला प्रकार होता है वो होता है, जैसे मान लो यहाँ पर आपको कोई क्वेश्चन दिया हुआ है इस तरीके से, one upon x square minus a square. अब समस्या ये है कि इसका कौन सा समाकलन करें हम, तो डी एक्स ऊपर जाएगा माइनस वन, अंदर का जो फलन है उसे क्या माने, कुछ मानोगे तो रिमूव करने के भी तो कोई साधन नहीं है, कोई व्यवस्था नहीं है। तो हम क्या करते हैं, हम इसको आंशिक भिन्न में तोड़ने का प्रयास करते हैं। आप तोड़ते कैसे हैं, देखो पहला, जैसे इसको अगर हम अंक में लेके बताएँ तो आपको समझ में ज़्यादा आसानी से आ जाएगा। जैसे इसी फॉर्मेट पे डिपेंडेंट सवाल है, मान लो integration one upon x square minus चार डी एक्स, ऐसा दिया हुआ है, ठीक है। अब भैया इसको पहले सवाल को यहाँ लिख लो, एक्स स्क्वायर माइनस चार। अब इसका अगर गुणनखंड करोगे तो भैया ये दो पद में टूट जाएगा, एक्स माइनस दो एक्स प्लस दो में, ठीक है। अब ये इस तरीके से जब टूट जाएगा तो टूटने के बाद आप इसको लिखो यहाँ फिर one upon x plus x minus two x plus two. अब इसके लिए क्या करोगे, इधर ए बटे अपने मन से एक अंश इनको सौंप दो और अपने मन से एक अंश इनको सौंप दो। अब ये होगा कि ये कैसे, अरे तो ऐसे ही इनको ए भी निकाल के रखना भी तो है, केवल दे देने से थोड़ी काम चलेगा। तो अब दोनों तरफ भैया लासा ले लो, तो ये क्या हो जाएगा, एक बटे दो एक्स माइनस दो एक्स प्लस दो। एक तो ये बन गया आपका, इधर तो लासा वासा लेना नहीं है, इस ओर आइए इधर लासा लीजिए तो ये होगा एक्स माइनस दो एक्स प्लस दो। अब इससे भाग दीजिए तो ये वाला टुकड़ा निपट गया, ये वाला बचा, इसका ए में गुणा कर लो तो ये हो गया a x plus two a, ठीक है, या ऐसे ही बाहर ही लिख लो a x plus two plus इससे भाग दिए तो ये वाला टुकड़ा निकल लिया, ये बचा तो बी एक्स माइनस टू। अब यहाँ हर से हर को दो निपटाए, ठीक है, तो बचा क्या तुम्हारा, बचा a x plus two plus b x minus two equal one. ये उठा के केवल अंश अंश बचा तुम्हारा, ठीक है। अब यहां पर क्या करो, ये जो आपको पद दिए हुए हैं ना, ये जो पद लिए निकाले हो, इन पदों को जी जीरो के बराबर करो, x minus दो। ये सबसे सिंपल तरीका, ये पहला तरीका है। कुल तीन तरीके से हम समाकलन आंशिक भिन्न करते हैं, तीन तरीके से हल करते हैं। ये फर्स्ट टाइप है, ये प्रथम टाइप है, ठीक है ना, प्रथम टाइप।
अब यहाँ पे x minus दो बराबर जीरो, एक गुणनखंड इसको जीरो के बराबर करो तो x बराबर दो आ गया। अब ये मान उठा के इसमें रख दो, एक तो निपट जाएगा, तो ये क्या हो गया a, और यहाँ हो गया दो धन दो प्लस बी गुणे जीरो बराबर एक, तो ये कहा आ गया चार ए बराबर एक, तो ए बराबर एक बटे चार, ये निकल के आ गया, ए तुम्हारे सामने आ गया। अब जब ए तुम्हारे सामने आ गया तो अब दूसरा मान पाने के लिए दूसरे वाले को जीरो के बराबर करो, ठीक है। तो जब दूसरे वाले को जीरो के बराबर करोगे, चलो इधर देखो, अब x plus दो बराबर जीरो कर दो तो x बराबर हो गया माइनस दो, अब लगा दो वहां पे, तो a गुणे जीरो हो गया और प्लस b गुणे माइनस दो माइनस दो बराबर एक, ठीक है। अब यहां पे ये तो निपट गया, तो b बराबर हो गया माइनस एक बटे चार, ये माइनस दो माइनस दो चार, ये माइनस चार हुआ, इसके बटे में चला गया, लटक गया, ठीक है, कहानी खत्म हो गई। अब आप क्या करेंगे, अब आप a बराबर एक बटे चार आपने निकाल लिया और b बराबर माइनस एक बटे चार। अब आप इसको लिखेंगे one upon integration one upon x square minus four d x equal, यहां पे क्या हो जाएगा इंटीग्रेशन, आपने इसको तोड़ा था ए अपान एक्स माइनस दो, तो यहां पर ए का मान है एक बटे चार एक्स माइनस दो, ए के स्थान पे आपने रख दिया डी एक्स प्लस दूसरा मान क्या था बी, जो कि माइनस एक बटे चार है और ये है एक बटे एक्स प्लस दो डी एक्स, ठीक है। तो आप एक बटे चार कॉमन ले लो, तो ये हो गया integration d x upon x minus two plus ओ ये माइनस हो जाएगा d x upon x plus two. अब बेटा देखो यहाँ पे ये जो हर है इसका अवकलन है अंश, अवकलन में वन डी एक्स है और एक्स का अवकलन एक होता है, यहाँ भी वन डी एक्स है, तो ये लॉग में आ जाएगा एक बटे चार log x minus two minus log x plus two plus c, ठीक है। अब तुम क्या करोगे एक बटे चार, अब लॉग की प्रॉपर्टी लगाओ, ये माइनस में है तो इसकी जो वैल्यू है इसके बटे, तो ये हो गया log x minus two upon x plus two plus c, ठीक है। तो इस तरीके से आता है। अगर इसका हम फॉर्मूला बनाना चाहें तो इसका फॉर्मूला बनाने के लिए हम इसी जो वैल्यू को मैंने लिखा है यहाँ पे one upon x square minus a square, इसी को हम डेरिवेट कर देते हैं और हमारा फॉर्मूला बन जाता है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को हम इस तरीके से लिखते हैं, वन अपान टू ए, देखो वहाँ चार आया था ना, तो वन अपान टू ए इसका वर्गमूल, अगर यहाँ चार रखोगे तो चार का वर्गमूल दो है, तो दो से दो गुणा करोगे तो यहाँ पे चार आ जाएगा। लॉग मॉड में x minus दो upon x plus two x minus a x plus a, तुम्हारे सवाल में दो आया था क्योंकि तुमने चार लिया था, प्लस सी, तो ये भैया बन गया एक तुम्हारा फॉर्मूला और इसका उपयोग करते हैं सवालों में। तो चलो एक आध सवाल इस पे देखते हैं, काफ़ी बड़ा चैप्टर है, ठीक है। तो देखो एक क्वेश्चन देखते हैं, टू एक्स अपान, पहला क्वेश्चन है two x upon x square plus three x plus two. तो भैया ये तो गुणनखंड है, द्विघात गुणनखंड है, तो इसको क्या लिख सकते हो तुम, integration two x upon x plus one x plus two, ठीक है, ये निपट गया इसका दो गुणनखंड। अब आप लिख सकते हो इसको ए बटे x plus one integration plus b बटे x plus two integration d x d x. आपने क्या किया, आपने इनको आंशिक भिन्न में निपटा दिया। अब पूरा पद लिख लो नीचे ऐसे, two x upon x plus one, या रफ में करना इसको एक्स प्लस टू, ये सारा काम रफ में करना और यहाँ लिख देना आंशिक भिन्न से तोड़ने पर बराबर a upon x plus one plus b upon x plus two, ठीक है। एलसीएम लिया, निपटा लिया, तो देखो सीधे सीधे क्या आएगा, a x plus two plus b x plus one, ठीक है। अब x equal, इसको देखो जीरो के बराबर करोगे, x plus two equal zero, तो x बराबर माइनस दो आएगा। तो सीधे सीधे भैया यहाँ माइनस दो टिकाओ, जहाँ जहाँ x है तो माइनस दो इक्वल ए, अब यहाँ माइनस दो टिकाओगे तो निपट गया जीरो, यहाँ माइनस दो टिकाओगे तो आएगा माइनस एक यानी माइनस बी, ठीक है। तो ये हो गया अच्छा माइनस चार, तो बी बराबर आ गया चार, थोड़ा शॉर्टकट समझो, ठीक है, बी आ गया। अब x बराबर एक माइनस एक टिकाओ, तो x बराबर माइनस एक टिकाओगे तो ये हो जाएगा दो गुणे माइनस एक, चूंकि ये तुम्हें रफ में करना है, इक्वल। अब यहाँ पे तुम क्या करोगे, माइनस एक रखोगे, तो माइनस एक रखोगे दो में से घटेगा तो ये हो गया ए, और यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे माइनस एक रखोगे तो ये कट के हो गया जीरो, तो प्लस जीरो, यानी ए बराबर माइनस दो। अब ये दोनों वैल्यू तुम्हारी आ गई, बी बराबर चार और ए बराबर माइनस दो, ठीक है। तो भैया इनको निपटा दो, ए बराबर आया है चार, ओ माइनस दो, और बी बराबर आया है चार, ठीक है। चलो रफ खत्म कर देते हैं।
लिखते हैं बराबर माइनस दो d x upon x plus one plus चार d x upon x plus two, यहाँ लिखेंगे आंशिक भिन्न से। अब चूंकि x का अवकलन यहाँ पे एक आ रहा है तो माइनस दो लॉग x प्लस वन और ये हो गया प्लस चार log x plus two plus c. अब इतना तो कर सकते हैं इसमें कि ये दो इस पे ले जाएं तो ये हो गया minus log x plus one का whole square plus log x plus two की whole power four plus c. अब भैया ये जो है ये माइनस में है, ये प्लस में है, तो आगे ऐसे कर लो, ये हो जाएगा लॉग x प्लस टू की whole power four upon x plus one की पावर दो पूरा मॉड में प्लस सी, बात खत्म हो गई। ठीक है, तो आपको शुरुआत की तो कुछ सवाल ऐसे मिल जाएंगे। अंश में कुछ भी हो दोनों तरफ का लेना होता है आपको, इधर का भी अंश में लेना, अंश वाली वैल्यू बचती है, उधर भी अंश वाली, और जो मान आप निकालते हैं वो दोनों तरफ रखने होते हैं, एक ही तरफ मत रखिएगा। ठीक है, चलो थोड़ा सा इससे जटिल सवाल देखते हैं। कुछ में तीन हो सकते हैं, ए बी सी। अब कुछ ऐसा सवाल हो सकता है, है तो टाइप फर्स्ट का ही ये, cos x dx upon one minus sin x two minus sin x। ठीक है, तो यहां पे भैया साइन एक्स बराबर टी मान लो तो कॉस एक्स डी एक्स बराबर डी टी आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करोगे, मान रखोगे तो ये हो गया d t upon one minus t two minus t. अब भैया आपको वही करना है, बराबर ए बटे one minus t plus B बटे टू माइनस टी। ठीक है, तो इसको ऐसे निकाल लो, यहाँ पे इसका अंश तो एक है, बराबर a two minus t plus b one minus t. बाकी की झंझट करने से क्या फायदा, बता चुके हैं आपको। ठीक है, दोनों का लासा लेना है, इधर आपको क्या करना है, इसके भी इसमें भी हल लिखेंगे और लासा लिख के इसमें भी हल लिखेंगे, हर से हर कैंसिल हो जाएगा, बात खत्म हो गई। सीधे ऐसे लिख लो, इसका इसमें गुणा कर लो, इसका इसमें गुणा कर लो। हाँ, तीन उन पद वाला होता है, हर तो सब में कट जाएगा, उसकी बात नहीं है। अब यहाँ पे टी बराबर एक रख दो तो एक इधर तो एक ही है, इधर एक, यहाँ एक रखे तो एक आया, प्लस यहाँ एक रख दिए तो जीरो हो गया, तो ए बराबर भैया एक आ गया। फिर एक बार टी बराबर दो रख दो, तो जब टी बराबर दो रख दोगे तो ये हो गया एक, ये टी बराबर एक पर, और ये है टी बराबर दो पर। जब दो रखोगे तो ए जीरो हो गया प्लस बी, और यहाँ दो में से एक घट जाएगा, माइनस एक हो गया, तो माइनस बी बराबर एक, तो बी बराबर माइनस एक। अब भैया हो गया दोनों मान। अब इसको आप लिख सकते हो, यहाँ पे इंटीग्रेशन लगाओ, डी एक्स डी एक्स आगे मान रख दो, कैसे रख दें, तो ये लिखा है, ये लिख दो, ये हो गया one upon d x upon one minus t, और प्लस ये कहाँ आ रहा है तुम्हारा, ये माइनस एक आ रहा है, तो यहाँ पे हो गया minus b upon two, sorry one upon two minus t d d t, ये डी टी होगा। ठीक है, अब ये रफ कार्य मिटा दो, वहां लिख दो आंशिक भिन्न से। अब देखो यहां पे ये d t upon one minus t है। अब यहां समझो बेटा, ये इसका लॉग तो बनेगा, लेकिन यहाँ टी ऋण में है तो लॉग ऋण में आएगा, क्योंकि जब आप वन माइनस टी का अवकलन करेंगे, मान लो वन माइनस टी को कुछ नया मान लें, पी मान लें, देखो कहां से आएगा, तो ये होगा माइनस डी टी बराबर D P, minus D T बराबर डी पी, और जब डी टी निकालोगे तो इधर जाएगा तो माइनस डी पी हो जाएगा। अब जब माइनस डी पी हो जाएगा तो यहाँ पे वैल्यू रखोगे तो क्या होगा, minus D P upon P, ठीक है, और इसका करोगे तो आएगा माइनस लॉग पी, और माइनस लॉग पी की वैल्यू क्या है, वन माइनस टी। तो हम इतना जटिल नहीं कर रहे हैं, अब आप इतना समझते रहिए लॉग में कि अगर आपका चर ऋणात्मक है तो लॉग हमेशा ऋण में आएगा, क्योंकि ऊपर अंश में इसका अवकलन होना चाहिए, तो इसका अवकलन तो भैया माइनस में होता है, अगर माइनस नहीं है, ध्यान दीजिए, जैसे वन माइनस टी का आप समाकलन कर रहे हैं तो वन माइनस टी के समाकलन में बताया गया है कि अगर यहाँ पर आपका कोई चर मौजूद है, उसका अवकलन अगर अंश में है, वन माइनस टी का अवकलन अगर अंश में है तो आप उसको लॉग में लिख सकते हैं, तो भैया माइनस टी का अवकलन माइनस एक होता है, लेकिन यहाँ पे तो एक ही है, माइनस तो है नहीं, तो माइनस नहीं है तो इसको माइनस में लॉग लिखेंगे, और यहाँ पे हो गया minus d t upon two minus t.
ठीक है भैया, तो ये क्या हो जाएगा माइनस लॉग मॉड में वन माइनस टी और ये minus minus log two minus t plus c. ठीक है, तो ये खुलेगा तो हो जाएगा minus log one minus t plus log two minus t plus c. अब ये दोनों बटे में आ जाएंगे, ये इसके बटे में चला जाएगा, तो ये हो जाएगा log two minus t upon one minus t plus c. ठीक है, अब वैल्यू रखनी रह गई आपकी, तो वैल्यू रख दो इसमें, टी की वैल्यू क्या है, कॉस है, तो ये हो गया बराबर log two minus cos cos x, ओ टी साइन है, two minus sine x mod में upon one minus sine x mod में प्लस सी। ठीक है बेटा, मेहनत तो करनी पड़ेगी, पेपर करीब है, बहुत करीब आ गया है, लड़ाई आपकी जारी होनी चाहिए। हारने के तो अनेक रास्ते हैं बेटा, जीतने का सिर्फ एक ही रास्ता है, मेहनत, जो कि बहुत जरूरी है। अब जैसे देखो x cube plus three upon x cube minus three x, ठीक है, डी एक्स। तो बेटा आंशिक भिन्न में बदलते समय यह हमेशा ध्यान दो कि अगर अंश की घात, अगर अंश की घात हर से बड़ी है या हर के बराबर है तो पहले भाग देना पड़ता है। अगर अंश की घात हर के बराबर है या फिर हर से बड़ी है तो अंश में भाग देना पड़ता है। तो इसको भाग देंगे तो कैसे होगा, एक्स क्यूब प्लस थ्री भागे एक्स क्यूब माइनस एक्स। अब इससे भाग दोगे तो एक बार तो जाएगा ही, तो ये हो गया एक्स क्यूब माइनस एक्स, ये माइनस ये प्लस ये कट गया, तो आया क्या थ्री प्लस एक्स या एक्स प्लस थ्री। चलो भैया अब इसको ऐसे लिख सकते हैं हम, integration one plus x plus three upon x cube minus x, ठीक है, डी एक्स। अब क्या करोगे, इसको खोल लो, one d x plus integration x plus three upon x common ले लो, तो ये हो गया x square minus one d x. ठीक है, अब भैया इतने को निकाल लो, इतने को निकाल लो और देखो आंशिक भिन्न से कैसे तोड़ते हैं। तो चलो लिखो इसको, x plus three upon x और ये हो गया x minus one x plus one, तीन पद में टूट गए। अब यहाँ पे लिख लो ए बटे एक्स प्लस बी बटे x minus one plus c बटे एक्स प्लस वन, ले लो वैल्यू। अब जोड़ना घटाना है, तीन पद हैं यहाँ पे, अब देखो जब लासा लोगे तो सब तो निपट जाएंगे, ए के साथ आएगा x minus one x plus one, क्योंकि जब लासा लोगे तो इसका लासा होगा, यहीं लिख लेते हैं काहे के लिए, x x minus one x plus one. अब देखो पहले से भाग दोगे तो एक्स कट गया, दोनों बचे तो दोनों का गुणा ए के साथ होगा, प्लस बी, अब बी वाला कट गया तो बचा क्या, एक्स एक्स प्लस वन, ठीक है। उसके बाद कहाँ है प्लस सी, तो सी में कहाँ है एक्स प्लस वन से एक्स प्लस वन कट गया तो हो गया एक्स एक्स माइनस वन, अब इतना बड़ा बन गया। और इधर कहाँ है वही x plus three x x minus one x plus one, ठीक है। अब हर से हर का निपटान हो गया, अब ये हो गया एक्स प्लस थ्री बराबर a x minus one x plus one plus b x x plus one plus c x x minus one, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब जो करते आए हैं, ये पहला मान है जीरो के बराबर करो तो क्या हो जाएगा, एक्स बराबर जीरो, इसमें कोई अंक ही नहीं है तो एक्स बराबर जीरो रख दो, तो यहाँ बचा तीन, यहाँ बचा जीरो रखोगे तो ए गुणे माइनस एक गुणे एक, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, जीरो में एक घटाए माइनस एक, जीरो में एक जोड़े एक, यहाँ रख दो जीरो, पूरी कहानी खत्म हो गई, यहाँ रख दो जीरो, पूरी कहानी खत्म हो गई। तो ये माइनस एक माइनस एक माइनस एक हो गया, माइनस से इधर भाग दे दो तो ए बराबर माइनस तीन, पहला आंसर आ गया। किस पे आया, एक्स बराबर जीरो पर। अब क्या रखोगे, अब एक्स बराबर एक रख दो, इसको जीरो के बराबर करोगे तो एक्स बराबर एक हो जाएगा, एक रखो तो यहाँ का हो जाएगा चार। अब यहाँ रखो एक्स बराबर एक तो ये पूरा निपट गया, जीरो हो गया, प्लस यहाँ रखो एक तो ये एक हुआ, ये हो गया बी गुणे एक और ब्रैकेट में एक धन एक, यहाँ रखो एक तो ये पूरा निपट गया, जीरो हो गया, एक माइनस एक, ठीक है। तो ये एक एक दो हुआ, दो एक अन्नम दो, तो ये टू बी बराबर चार, तो बी बराबर दो, दो मान आ गया, ठीक है। ए बराबर यहाँ आ रहा है, मतलब ये क्या बन रहा है तुम्हारा, ए का मान माइनस तीन है तो माइनस तीन बटे एक्स प्लस बी कितना आया दो, तो ये हो गया दो बटे एक्स माइनस वन। अब सी के लिए, अब सी के लिए क्या रखोगे, एक्स बराबर माइनस एक, तो जब एक्स बराबर माइनस एक रखोगे तो देखो क्या होगा, यहां रखोगे तो बचेगा दो तुम्हारा बराबर, यहां क्या है माइनस एक रखोगे तो ये निपट गए, कहानी खत्म हो गई इनकी। यहां माइनस एक रखोगे तो बी निपट गए, बचेगा वही जिसका रखे रहोगे। तो यहां माइनस एक रखोगे तो सी गुणे माइनस एक और ब्रैकेट में माइनस एक माइनस एक यहाँ पे रखोगे तो ये माइनस एक माइनस एक माइनस दो हुआ और दो एक माइनस एक में गुणा हुआ तो ये हो गया दो सी, और इधर है दो तो सी बराबर हो गया एक, तो यहाँ पे रख देंगे प्लस एक बटे एक्स प्लस वन। ठीक है, अब देखो ये तो हो गया तुम्हारा रफ कार्य, इसको तो तुमने निपटा दिया। ठीक है, अब यहां पर इसको लिखेंगे, इस पूरे को integration one d x plus इसे तोड़ देंगे और यहां पे लिखेंगे माइनस, क्योंकि ये वाला पद लाओगे तो यहां होगा माइनस तीन integration d x upon x, फिर उसके बाद है प्लस दो इंटीग्रेशन, देखो अब इसको ला रहे हैं d x upon x minus one plus integration, ये हो जाएगा डी एक्स, ये तो एक है तो d x upon x plus one. अब जान ही रहे हो इन सबका लाग में हो जाएगा। ठीक है, तो अब इनको निपटा देते हैं, इधर का जरूरत पड़ी है इनकी। चलो अब इसको हल करते हैं, तो ये पहला का हो गया एक्स हो गया, माइनस थ्री लॉग एक्स हो गया, और इसका क्या हो गया plus two log x minus one हो गया, और यहां क्या हो गया plus log x plus one हो गया, और प्लस सी, और सब मॉड में चिपके हुए हैं। ठीक है, अब यहां पे क्या करोगे, प्लस वालों में पहले इनके पीछे कोई घात वात नहीं होनी चाहिए, तो log mod x plus log x minus one का स्क्वायर, ठीक है, plus log x plus one plus c. तो जो लॉग प्लस में है वो गुणे में आ जाएगा, जो ऋण में है वो बटे में चला जाएगा, तो एक्स प्लस ये हो जाएगा log mod of x minus one का स्क्वायर एक्स प्लस वन, ये पूरा मॉड में रहेगा, बटे मॉड एक्स प्लस सी। तो इस तरीके से बेटा ये टाइप वन है। अब कल हम आपको टाइप टू का वीडियो देंगे, ठीक है। तो फिर हम मिलते हैं आपसे कल नेक्स्ट वीडियो में, और आप अच्छे से इसको कंप्लीट करिए। एक क्वेश्चन यहाँ से मॉडल पेपर में भी है, यूपी बोर्ड के सिलेबस में भी है, एक क्वेश्चन यहाँ से लेंगे वो आंशिक भिन्न पे डिपेंडेंट, अगर यहाँ से नहीं होती है तो जाके निश्चित समाकलन में इसको फंसाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।